ओम साइना थायनमे आईए जानते हैं कि साइन बाबा साथ वर्शों तक लगातार गेहूं क्यों पीशते रहे चक्की में आपको एक घटना बताती हूँ यह घटना सन 1910 की है उस दिन हेमाण पंद्च्री साइन बापा के दर्शन करने के लिए मंदिर गए तो उन्हें यह देखकर घोर आश्चरे हुआ कि साइन बाबा हाथ मूं धोकर आंगन में टाट के टुक्रे पर रखी चक्की में गेहूं डालकर उन्हें पीश रहे थे उन्हें ऐसा करते ना देखकर हिमाण पंद्पल की वहां पस्तित सभी भक्त जन सोच विचार करने लगे कि बाबा का कोई परिवार भी नहीं है और जीवन निर्वाह भी भी भीख्षा मांग कर करते हैं तो फिर उन्हें घेहूं पीशने के आवश्यकता क्यों हुई लेकिन बाबा के कारण पूछने की किसी को हिम्मत नहीं हुई कारण की साई वह वक्षन भर में रूस्ट हो जाते थे तो चन भर में प्रसन भी हो जाते थे बाबा द्वारा गेहूं पीशने की खबर सिरडी में सब तरह फैल गई थी इसलिए धीरे धीरे लोगों की भीड़ जुटने लगी बाबा को गेहूं पीशता देखकर भीड़ में से चार इस्त्रियां आगे आई और बाबा पे के पास पहुँचकर उन्हें हट करके वहां से उठाया और स्वेम गेहूं पीशने लगे साथ ही वे साई लीला का गान भी करती जा रही थी उनस्त्रियों के ऐसे विहार से पहले तो बाबा को दित हुए लेकिन चंद मतर में ही इस्त्रियों के भक्ती भाव को देखकर प्रसंद हो गए और मुस्कूर आने लगे गेहूं पीशती उनस्त्रियों ने सोचा कि बाबा के घर बार तो है नहीं तो वो गेहूं किस के लिए पीश रही है इन्हें तो भिक्षा मिल जाती है उन्होंने सोचा कि बाबा तो बड़े दयालू है हो सकता है कि वो लोगों को बाटने के लिए गेहूं पीश रहे हूं वो ऐसा सोचती भी जा रही थी और साथ में साई बाबा का गान भी करती जा रही थी इस तरह से उन्होंने बहुत सारे गेहूं पीश दी फिर सारा इकटा-इकटा किया और चक्की वहां से अठा कर आटे के चार भाग कर दिये और अपना अपना हिस्सा लेकर जाने लेगी लेकिन तभी शान्त मुद्रा में बैठे बाबा एक का एक रोजित हो गई और उस त्रियों को डारते हुए बोले अरे तुम पागल तो नहीं हो गई हो इसके बाब का माल समझ कर राटा लेके जा रही हो यह किसी करदार का माल है जिसे तुम इतने आराम से उठा कर ले जा रही हो फिर बाबा एक समाने होकर बोले अच्छा अब तुम ऐसा करो कि इस आर्टे को गाउं की सीमा पर पिखेर कर आ जाओ जाओ जल्दी जाओ बाबा का ऐसा आचरन देखकर हिमाड़ पंद को कुछ भी समझ नहीं आया फिर उन्होंने सिर्डी के उन लोगों से जो बाबा की सीमा में रहते थे पूछा कि आखिर माजरा क्या है मुझे तो कुछ समझ नहीं आया तब उन्सिर्डी वासी साई भगतों ने हिमाड़ पंद को बताया कि गाउं में हेजा फेला हुआ है अभी जो आपने गेहूं पीस्ते देखा था वो वास्तों में गेहूं नहीं थे बल्कि गेहूं के रूप में हेजा था जिसे पीस कर नश्ट कर दिया गया है बात भी सत्य थी देखते ही देखते हैजा समाप्त हो गया और सिर्डी के लोग स्वस्त और सुखी हो गए सिर्डी वासियों ने जब ये सुना कि आटा गाउं की मेड पर भिखेर देने से हेजे का प्रकौप शामत हो गया है तो वो बहुत पैसिन हुए लेकिन उन्हें आश्यरे भी हुआ कि आटे का हेजे का क्या सम्मंध हो सकता है लेकिन उन्हें कुछ समझ नहीं आया तो उन्होंने गहन चिंतन किया क्योंकि गेहुं पीषने का और कोई रहष्य नहीं है उन्होंने विचार किया ही साही बाबा सीर्डी में साथ परश्यों तक रहे इस दोरान उन्होंने प्राय नित्ते ही गेहुं पीषने का काम किया वास्तों में एसा करके बेर अपने भक्तों के पापों, दुर्फाग्यों, शारिरिक और मालसी कर्ष्ट दोर करते रहे और उन्हें नस्ट करते रहे पस्तुत है, श्री साई बाबा जिस चक्की से गहूं पीसा करते थे उसके उपर का पाठ भक्ति का प्रतीक था और नीचे का पाठ कर्म का चक्ति की मुठ्या ग्यान की प्रतीक थी, श्री साई बाबा का ऐसा ज्लडे विश्वास था कि मनुश्य की मनौरत्या, आशकती, मोहों, घ्रणा, एहें भाव, जब तक नस्ट नहीं हो जाता तब तक उसका उधार नहीं हो सकता मनुष्य को ग्यान की प्राप्ति नहीं हो सकती इस प्रकार से साई बाबा द्वारा गेहूं पीषने की घटना से हमेश्मन हो जाता है कि निर्गुण संत कभी दास ने भी एक स्ती को चक्की से गेहूं पीषते देखा तो रोवे रोने लगे और सुन्सार उपी चक्की के मत है पीषे जाने की पीडिया का अनुभव करने लगे और कहा कि चलती चक्की देख कर दिया कभीरा रोए दो पाटन के बीच में साबुत बचाना कोई कभी दास ने जब अपनी बात गुरु रामान अन्जी से कही तो वो बोले कि घवराओ मत चक्की के किंद में जो दंड है वह ग्यान का प्रतीक है उसी ग्यान रूपी दंड को दिड़ता पूरवक पकड़े रहो जैसा कि मैं कर रहा हूँ वैसा ही तुम भी करो ग्यान रूपी दंड से दूर मत हो जाओ उस किंद की और बढ़ते चलो एसा करोगे तो निश्चही तुम संसार रूपी सागर की चक्की से बाहर निकल जाओगे ओम साइन नमो नमा आपको ये वीडियो पसंद आई है तो शेयर करें लाइक करें आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें तक कि मैं आपको और भी अच्छे वीडियो इसी तरह देती रहूँ आम साइन नमो नमा